Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे super tasty, super easy cheese chilli Maggi की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। इस Maggi को बनाते वक्त आप कुछ सब्जियां भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा तेल ऐड करके आपको जो भी सब्जियां पसंद हो उन सब्जियों को फ्राई कर लें। लेकिन हम यहाँ पर सिंपल Maggi बनाएंगे, इसलिए हमने यहाँ पर पहले एक पैन में पानी ऐड कर दिया। तो हम दो Maggi बनाएंगे, इसलिए एक Maggi के लिए एक कप यानी कि दो Maggi के लिए दो कप पानी ऐड करेंगे। इस पानी को हाई फ्लेम पर अच्छे से बॉईल कर लेंगे और पानी बॉईल होने के बाद हम इसमें एक टीस्पून तेल ऐड कर देंगे। इसी के साथ हम इसमें एक चुटकी नमक ऐड करेंगे। तो दो Maggi के लिए यहाँ पर एक चुटकी नमक काफ़ी है, क्योंकि Maggi के साथ जो टेस्ट मेकर आता है उसमें भी नमक है और हम जो चीज़ ऐड करेंगे उसमें भी नमक होगा। और इसी के साथ हम इसमें Maggi ऐड कर देंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे कवर करके कुछ देर तक पकने देंगे। तो देखिए अभी इसमें नूडल्स ऐड किए हुए सिर्फ आधी मिनट हुई है। तो आप देख सकते हैं कि ये नूडल्स सॉफ्ट हो गए हैं। तो हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। हम इसे तोड़ेंगे नहीं, बस मिलाएंगे इसे। और इसी के साथ हम इसमें टेस्ट मेकर ऐड कर देंगे। अगर आप चाहें तो इस स्टेज पर इसमें थोड़ा सा ओरेगेनो भी ऐड कर सकते हैं। क्योंकि ये Cheese Chilli Maggi है तो हम इसमें एक टीस्पून चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स अवेलेबल ना हो तो आप इसकी जगह एक टीस्पून शेजवान चटनी या फिर शेजवान सॉस ऐड कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम Maggi की एक लेयर सेट कर देंगे। तो इस तरह से इसकी एक लेयर बनाने के बाद हम इसमें चीज़ की स्लाइसेस रखेंगे। तो चीज़ का फ्लेवर आपको जितना पसंद हो इस हिसाब से आप चीज़ की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो हमने दो स्लाइसेस रख दी है और अब इसे कवर करके लो फ्लेम पर सिर्फ एक से डेढ़ मिनट तक पकाएंगे। तो हमने इसे कवर करके लो फ्लेम पर एक से डेढ़ मिनट तक पका लिया है और आप देख सकते हैं कि चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसे मिला लेंगे और साथ ही में हमारी Maggi सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। Maggi को और भी चीज़ी बनाने के लिए सर्व करते वक्त हम इसमें थोड़ा सा प्रोसेस चीज़ ग्रेट करके ऐड कर देंगे, क्योंकि Maggi बनाते वक्त हमने चीज़ स्लाइसेस ऐड की है। अगर आपके पास स्लाइसेस अवेलेबल ना हो तो आप उस वक्त भी चीज़ को ग्रेट करके ऐड कर सकते हैं।
आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।